नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, मच्छर काटना तो दूर आपके पास भी नहीं आ सकते हैं। यह है आज के टॉपिक आप सभी के लिए। जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि अब सर्दी जा रही है और गर्मी का मौसम आ रहा है। ऐसे में गर्मी के साथ साथ मच्छर का भी आना शुरू हो रहा है। इसमें आप देखते हैं कि बड़ी बड़ी कंपनियां मच्छरों को मारने के लिए या फिर दूर भगाने के लिए कई प्रोडक्ट्स बेचती हैं, लेकिन कई बार मच्छरों को इन प्रोडक्ट्स का कोई असर नहीं होता है। इसीलिए आज हम आपको मच्छर भगाने का सबसे आसान और देशी नुस्खा बताने जा रहे हैं, जिसे आजमाने से घर के सारे मच्छर तुरंत भाग जाएंगे। तो चलिए जानते हैं इस उपाय के बारे में। जी हाँ, गर्मियों में मच्छर भगाने का आसान और देशी नुस्खा। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक नींबू और 10 से 15 लौंग की ज़रूरत पड़ेगी। इसके बाद आपको एक नींबू को दो बराबर हिस्सों में काट लेना है और उसमें करीब 10 से 15 लौंग घुसा देना है। इन नींबुओं को एक प्लेट में रख करके अपने पास रख लेना है। इन नींबू और लौंग को एक साथ आने पर जो खुशबू निकलती है वो मच्छरों को रास नहीं आती है और मच्छर तुरंत वहां से भाग जाते हैं। यह नुस्खा बहुत ही आसान है और असरदार है। जी हाँ दोस्तों, जब तक नींबू ठीक रहता है तब तक आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि वैसे ही घर में रखे रह सकते हैं। इससे आपके आसपास से मच्छर जो हैं वो दूर हो जाएंगे, यानी कि गायब हो जाएंगे। ये थी आज की जानकारी, क्योंकि आप जानते हैं कि इस मौसम में मच्छरों की वजह से मलेरिया जैसा रोग भी होता है, फीवर होने लगता है लोगों को, बहुत सारे बीमारियां, मलेरिया, डेंगू, आप इन सब की बीमारियों के चपेट में आ जाते हैं। इसीलिए इससे बचने के लिए इसका प्रयोग कर सकते हैं आप। बहुत ही सस्ता और इजी उपाय है, होममेड रेमेडी है, इसका कोई लॉस भी नहीं है। तो अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और नई जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।